इंग्लिश लिटरेचर में हम थोड़ा इंडियन लिटरेचर देख लेते हैं, ब्रिटिश जो लिटरेचर कैसे हमारे इंडिया पे हुआ, पहले थोड़ी बैकग्राउंड देख लेते हैं इंग्लिश Indian literature की, उसके बाद इंडियन राइटर्स के बारे में पढ़ेंगे। इंडियन राइटर कौन से जिन्होंने ब्रिटिश राइटर राइटिंग की है ना। तो जो क्योंकि ब्रिटिश इन्वेजन रहा है हमारे इंडिया पे, काफ़ी वो इन्वेडर बन के आए थे ना हमारे, काफ़ी 200 सालों तक लगभग शासन किया। तो उन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज को हमारे ऊपर, हमारी कंट्री पे वाइडली एक्सपोज कर दिया। एक्सपोज यानी काफ़ी फैल गया था इंग्लिश एजुकेशन इंडिया में, क्योंकि ब्रिटिशर यहाँ पे उन्होंने सस्टेन किया, अपना एडमिनिस्ट्रेशन चलाया, ऑफिसर्स और जो क्लरिकल स्टाफ चाहिए था उनको, उसके लिए गवर्नर करने के लिए पूरे इंडिया पे उनको हेल्प के लिए, ब्रिटिश की हेल्प करने के लिए उन्होंने क्या चाहिए थे, इंडियंस की हेल्प चाहिए थी। तो इन्होंने अपनी एजुकेशन सिस्टम यहाँ पे लागू कर दिया, अपनी लैंग्वेज को यहाँ के लोगों को सिखाना शुरू कर दिया ताकि वो उनकी हेल्प करें, उनके एडमिनिस्ट्रेशन में हेल्प करें। तो सबसे पहले लॉर्ड मैकाले थे ना, लॉर्ड मैकाले, तो वो 1835 में लेके आए थे। हालांकि 10 जून अठारह सौ चौंतीस को आ गए थे। और ये कितने इतने इंटेलिजेंट पर्सन थे मैकाले, तो अपनी मतलब बुद्धिमानी से इसने काफ़ी प्रभावित कर लिया था उस टाइम पे। तो और उनको प्रेसिडेंट बना दिया गया था इंडिया में। और उस टाइम के जो गवर्नर जनरल कौन थे, विलियम बेंटिंक था ना, लॉर्ड विलियम बेंटिंक। तो उन्होंने उन्होंने इसको जो मार्च फरवरी में तो ये लेके आए थे अपना माइन्यूट, और मार्च 1835 में इन्होंने अपना लागू कर दिया था। देखो देखते हैं एक बार कि उन्होंने मतलब इंग्लिश लिटरेचर, इंग्लिश एजुकेशन ले आए थे, क्योंकि यंग इंडियंस को वो गुड एजुकेशन दे के एबल बनाना चाहते थे कि ताकि वो अच्छी तरह रीड राइट और स्पीक कर सके इंग्लिश को फ्लुएंटली, है ना। और देखो इसका काफ़ी सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट पड़ा हमारे इंडिया की सोसाइटी पे भी, ठीक है ना, क्योंकि सोशल पॉलिटिकल रिलीजियस लाइफ पे काफ़ी अच्छा प्रभाव पड़ा है इसका, इंग्लिश का हमारे देश में, क्योंकि लोगों में जागरूकता आई। रिलीजियस ऑर्थोडॉक्स थे, जो अंधविश्वास थे, जो पॉलीगेमी थी, पॉलीगेमी मतलब बहुत ज़्यादा शादी करना, एक आदमी कई कई शादियाँ कर लेता है। सिस्टम ऑफ चाइल्ड मैरिज, बच्चों की शादी कर दी जाती थी। सुपरस्टिशंस थे, अंधविश्वास थे, कास्टिज्म था, है ना, जो पावर्टी थी और जो इलिटरेसी थी, है ना, अज्ञान था, जो अनपढ़ थी लोग जनता, उनके में काफ़ी ये बेनिफिशियल इम्पैक्ट हुआ है इंग्लिश लिटरेचर का। और सबसे पहले लॉर्ड मैकाले अपना माइन्यूट लेके आए थे कब, 1835 में, इंग्लिश इंडियन इंडियन लोगों के लिए इंग्लिश लैंग्वेज लेके आए थे। और उस टाइम के गवर्नर कौन थे, लॉर्ड लॉर्ड विलियम बेंटिंक, है ना, लॉर्ड बेंटिंक ही याद कर लेंगे। उन्होंने काफ़ी प्रमोट किया था यूरोपियन लिटरेचर को, क्योंकि इंडियन को वो इनकरेज कर रहे थे कि वो अपनी ये विदेशी भाषा सीखें, है ना। और काफ़ी इंडियंस ने, यंग इंडियंस ने उनको काफ़ी अच्छा प्रमोट किया और इंग्लिश लैंग्वेज सीखी। तो माइन्यूट कब आया था, देखो मैकाले इंडिया में कब आए थे, 10 जून 1834 को आए थे और मतलब मेंबर बन गए थे गवर्नर के। किसके गवर्नर बन गए थे वो, जर्नल्स एजुकेशन काउंसिल के मेंबर बन गए के आए थे ना।
गवर्नर बन के आए थे किसके, जनरल एग्जीक्यूशन काउंसिल के, और अपॉइंट कर दिए गए थे। फिर अपनी बुद्धिमानी से उनको अपॉइंटमेंट बना दिया था, प्रेसिडेंट बना दिया था किसका, कमेटी का, ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर। देखो double M double E T double E, क्योंकि इसकी स्पेलिंग कई बार जाती है। कम्युनिटी ऑफ पब्लिक इंस्ट्रक्शंस के प्रेसिडेंट बना दिए गए थे, क्योंकि किसने डिस्प्यूट सोल्व किया था जो दो पार्टीज के बीच में था 1835 में। और फिर इन्होंने अपना सबमिट कर दिया था क्या, फेमस जो माइन्यूट था, कौन सा जो अभी तक चल रहा अपना शिक्षा अधिनियम, फरवरी में लेके आए थे और अप्रूव कर दिया था। बेंटिंक ने इसको कब पास कर दिया था, मार्च 1835 में चाल कर दिया, क्योंकि मैकाले चाहते थे कि जो संस्कृत और अरबिक इंडिया में है ना वो ज़्यादा यूज की नहीं है इंडिया में। तो उन्होंने आर्ग्यूमेंट देकर ये कहा कि इंग्लिश लैंग्वेज को, इंग्लिश लिटरेचर को उनको पढ़ाना चाहिए इंडियंस को, ताकि जो एक ऐसी क्लास उत्पन्न हो, एक ऐसी वर्ग इंडिया के ऐसे पर्सन्स का एक तरह से एक क्लास बने जो इंडियंस हो, ब्लड और कलर से तो इंडियन हो, लेकिन टेस्ट कैसा हो, इंग्लिश टेस्ट हो उनका, है ना। ये मतलब इंग्लिश लोगों के लिए काम करें, अंग्रेजों की तरह बने, लेकिन दिखाई कैसे दे, इंडियन से दिखाई दे, है ना। तो ऐसा उन्होंने अपना माइन्यूट इस आइडिया पे लेके आए थे और काफ़ी मतलब इनको मान्यता मिली थी और इसको पास कर दिया गया था, ठीक है। अब देखते हैं हम हमारे सबसे पहले जो मोस्ट इम्पोर्टेंट राइटर थे, बैकग्राउंड हमें थोड़ी सी समझ में आ गई है। तो ये सबसे पहले Rabindra nath Tagore काफ़ी फेमस है भाई, हर बार इससे क्वेश्चन आते ही हैं, इसकी पोएम वगैरह को डिटेल में बाद में पढ़ेंगे, पहले ये सिर्फ ब्रीफ इंट्रोडक्शन कर रहे हैं हम, है ना। तो Rabindra nath Tagore काफ़ी अच्छे फे, फेमस पोइट थे और 1913 में इनको नोबेल अवार्ड मिल गया था, किसके लिए, गीतांजलि के लिए ना। और इनका जन्म कब हुआ था, 1861 में हुआ था, कहाँ पर, कलकत्ता में, है ना। कलकत्ता में जब इंडिया क्या था, कॉलोनाइज था, यानी ब्रिटिश लोगों के अधीन था। और टैगोर ने के वर्क थे, उनका मेन फोकस किस पर था, जो सर्टेन इशू थे, सर्टेन इशू कैसे थे, जैसे रेशियल ह्यूमिलिएशन, है ना, रेशियल ह्यूमिलिएशन एक, दूसरा था सर्च फॉर सेल्फ एस्टीम, और तीसरा एजुकेशन, और चौथा रिलीजन। मतलब ये चार टॉपिक थे जो जो इनके मेन फोकस में थे, है ना। कई बार होता है ना हमारा मेन फोकस इन्हीं उन्हीं टॉपिक के इर्द गिर्द घूमता है, तो इसकी सारी जो राइटिंग थी वो इन्हीं चार टॉपिक के इर्द गिर्द घूमती थी, है ना। तो इन्होंने काफ़ी इंडिया पे कंसर्न किया और इनके तो देखो दो फेमस सॉन्ग लिखे थे इन्होंने, जो राष्ट्रगान बन गया था, नेशनल एंथम बन गई थी, किसकी, एक तो बांग्लादेश की, बांग्लादेश का कौन सा था, अमार सोनार बांग्ला, यानी जो राष्ट्रगान है ना बांग्लादेश का अमार सोनार बांग्ला, वो किसने लिखा था, Rabindra nath Tagore ने। और जो भारत का जनगणमन है ना, वो भी किसने लिखा था, Rabindra nath Tagore ने। तो इंडिया और बांग्लादेश के जो राष्ट्रगान है वो किसने लिखे थे, Rabindra nath Tagore ने लिखे थे, ठीक है ना। अब इन्होंने मतलब काफ़ी रिफॉर्मर थे, ये कल्चरल रिफॉर्मर भी थे, ठीक है।
और इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया सोसाइटी के लिए, अपने लिटरेरी वर्क के माध्यम से इन्होंने नेशनलिज्म दिखाई और मतलब शांति निकेतन, ये मतलब एक तरह पैसन थी उनकी, मतलब पैसन किसके लिए, मोर देन सिक्सटी डिकेज, एक डिकेट में दस साल तो छः में साठ साल, साठ सालों तक इनके मेन पैसन कौन से रहे, लिटरेरी वर्क, लिटरेरी वर्क पर काफ़ी ध्यान दिया इन्होंने, नेशनलिज्म राष्ट्रवाद पर काफ़ी ध्यान दिया और शांति निकेतन, शांति निकेतन एक आश्रम इन्होंने बनाया था। और इन्होंने अपनी आखिरी सांस कब ली, उन्नीस सौ इकतालीस में, उन्नीस सौ इकतालीस में मतलब इनकी डेथ हो गई थी। तो Rabindra nath Tagore फेमसली नोन अपने जाने जाते हैं ऐसे के लिए, लेटर्स और स्टोरी के लिए, नावल के लिए, ड्रामा, और सबसे बेस्ट तो क्या थी उनकी पोएम्स थी। मतलब लिखे तो बहुत सारे इन्होंने ऐसे लेटर वगैरह भी लिखे, लेकिन फेमस किसके लिए थे, पोएम्स के लिए। और इनकी जो फिफ्टी पोएम्स थी ओड वॉल्यूम, उसमें पोइट्री में जैसे मानसी, सोनार तारी, गीतांजलि, गीतांजलि जो मोस्ट फेमस है क्योंकि इसके लिए तो उन्होंने अवार्ड मिला था और काफ़ी फेमस हो गई थी Gitanjali all over the world पूरा, है ना। और बालिका, ये आप देख लोगे इन्होंने नावल्स प्लेस भी लिखे थे, प्लेस जैसे राजा डाकघर, ठीक है। तो ये मतलब काफ़ी फेमस थे इनके। और जो डब्ल्यू बी येट्स था ना, डब्ल्यू बी येट्स इतने फेमस हुए इनकी गीतांजलि से, इतने इम्प्रेस हुए कि इन्होंने हेल्प की पब्लिशिंग में, Rabindra nath Tagore की हेल्प की किसमें, पब्लिशिंग में। जो प्राइवेट एडिशन था एक इंग्लिश में, इंग्लिश का गीतांजलि का प्राइवेट एडिशन करवाया इंडियन सोसाइटी ऑफ लंदन में, ठीक है। डब्ल्यू बी येट्स ने क्या लिखा, the preface of English translation of Gitanjali लिखा डब्ल्यू बी येट्स ने, इतने फेमस मतलब प्रभावित हुए थे। और Nobel prize, even before the Nobel prize was announce, Nobel prize announce होने से पहले गीतांजलि वाइडली फेमस हो गई थी भाई, पूरी तरह पूरे पूरी ज, सभी जगह है ना। फाइनली न्यूज़ में आ गई थी कि नोबेल प्राइज़ मिलेगा कब, तेरह नवंबर उन्नीस सौ तेरह को, ठीक है। नोबेल प्राइज़ लिटरेचर में आ, किसको मिला था, Rabindra nath Tagore को लिखा था पतंजलि के लिए। Toru Dutt, Toru Dutt का लाइफ स्पान बहुत ही कम है, इक्कीस साल तक ये जी थी बेचारी और काफ़ी फेमस हो गई थी। छप्पन में इनका जन्म हुआ था और सेवेंटी सेवन में इनकी डेथ हो गई थी। Toru Dutt मतलब सबसे ग्रेटेस्ट राइटर थी इंग्लिश लिटरेचर की, तो इंडियन थी, है ना। और इन ये पोइट भी थी, नॉवलिस्ट भी थी, ट्रांसलेटर भी थी। ट्रांसलेटर कैसे, क्योंकि इनको इंग्लिश के अलावा अपनी संस्कृत, जर्मन, फ्रेंच सब कुछ आती थी, मतलब कई लैंग्वेज आती थी। मतलब काफ़ी ट्वेंटी वन एज की में इनकी डेथ हो जाती है। इन्होंने केवल इंग्लिश ही नहीं आती थी, बल्कि इंग्लिश के अलावा उनको फ्रेंच, जर्मन, संस्कृत भी आती थी। और एंशियंट बार्ड्स लिखती थी। बार्ड्स क्या होती है, एक पोइम ऐसे ही तरह लिखना, इस तरह लिखना कि उसमें एक स्टोरी दिखाई, कोई लोक कथा, कोई दंत कथा, दंत कथा होती है जैसे हम बोलते हैं ना, लिखी नहीं होती वैसे बोलने के माध्यम से, वो पोइम्स के माध्यम से दिखाती थी, लीजेंड्स दिखाती थी, जैसे हिंदुस्तानी लीजेंड्स दिखा दिया, फ्रांस दिखा दिया। लोटस जो इनका पोइम था ना, ये भी बाल्ट था मतलब lotus the tree of life our Casuarina tree, है ना, ये इनके बेस्ट नोन थे, मतलब सबसे इनके लिए जानी जाती थी। और भी इन्होंने पोइट्री लिखी थी, ठीक है, बहुत सारी पोइट्री लिखी थी इन्होंने, और फ्रेंच फील्ड में भी काफ़ी लिखी थी। Ancient ballad and legend of Hindustan अठारह सौ बयासी में लिखी थी, ये भी काफ़ी फेमस है इनकी। और फ्रेंच नावल लिखा था उन्होंने, ले जर्नल दे मेडमोइसिल डे, ये फ्रेंच नाम है भाई ये थोड़ा। और इनकी पोएम है ना वो रिवॉल्व करती थी किसके इर्द गिर्द घूमती थी, थीम कौन से थे, लोनलीनेस, लॉन्गिंग, पेट्रोटिज्म और नॉस्टैल्जिक। का वीडियो लंबी हो जाएगी, कमला दास अगली वीडियो में करेंगे। Thank you.